आज बंदूकें सिर्फ भारत पाकिस्तान बॉर्डर पे नहीं तनी हुई है, ए के फोर्टी सेवन घर घर में तनी हुई है, क्योंकि हमने वहाँ मेहनत नहीं की। और फिर हम कहते हैं इंसान ऐसा होता चला जा रहा है। होगा, बाय डिफॉल्ट होगा, क्योंकि जिस क्लासरूम में हम बच्चे को विनय क्या सिखाते हैं, वो विद्या ददाति विनयम का गीत रटाते हैं, उसी क्लासरूम में खड़े होकर हम बच्चे को कहते हैं कि you are one of the forty and you have to be one of the best in the forty. आपको इन चालीस बच्चों में सबसे पहले आके आके खड़ा होना है, और हर बच्चे को हम कह रहे हैं, और साथ साथ हम हर बच्चे को सिखा रहे हैं कि विद्या ददाति विनयम, विनय ददाति पात्रता हम कहाँ से आएगी? कंट्राडिक्शन है हमारे कंटेंट में और हमारे प्रोसेसेस में। मैं इसलिए कह रहा हूं कि शायद इस फोरम पे रख के मैं इस बात को कह सकता हूं। आज अगर मैं किसी ऐसे स्कूल के सामने खड़े होकर ये बात करना चाहूं जिसके क्लासरूम में एक क्लासरूम में सौ बच्चे बैठ के पढ़ रहे हैं, जिसके बच्चे अभी टाट पे बैठ के पढ़ रहे हैं, मैं शायद उसको नहीं कह पाऊंगा, क्योंकि उसको पहले मुझे उसकी वो प्रॉब्लम सॉल्व करनी है। पर कम से कम जिस फोरम में आज मैं खड़ा हूँ, फॉर्चुनेट हूँ मैं इस फोरम के साथ बात रखने के लिए कि मैं इस इन मुद्दों पे आपसे बात कर पा रहा हूँ, कर सकता हूँ, और आप शायद उस उस बात को समझ सकते हैं प्रायोरिटी से। आपके मन में जब मैं ये बात कह रहा हूँ तो ये क्वेश्चन नहीं घूम रहा हम कैसे करें यार, हमको तो डेढ़ सौ बच्चे क्लास में बिठा के पढ़ने पढ़ाने पड़ रहे हैं, ऐसे ही होगा। सो, हमारा कंटेंट बहुत कंफ्यूजिंग है। पूरे के पूरे स्कूल सिस्टम को एक नए सिरे से देखने की जरूरत है। जहां हम बहुत अच्छा डिलीवर कर पा रहे हैं, वहां हम अच्छी टीचिंग कर पा रहे हैं, अच्छा लर्निंग अभी नहीं है। लर्निंग नहीं है उसका प्रमाण है कि किसी भी पढ़े लिखे आदमी के बारे में आप गारंटी नहीं ले पाएंगे कि आदमी जब सड़क पे गाड़ी चलाएगा तो ट्रैफिक रूल्स का वायलेशन नहीं करेगा। पढ़ाया तो था आपने, किसी एक अप्रोप्रिएट लेवल पे आके आपने ट्रैफिक रूल्स का चैप्टर पढ़ाया था, how to safe, how to drive safe का चैप्टर पढ़ाया था, लेकिन लर्निंग नहीं हुई, सिर्फ टीचिंग हुई। ये उस बात का प्रमाण है। लर्निंग हो गई होती तो जिंदगी भर के लिए हो गई होती। टू प्लस टू जिस वक्त आप लर्न करा देते हैं, नब्बे साल की उम्र में भी आदमी मरेगा तो फाइव नहीं बोलेगा, फोर ही बोलेगा, साढ़े तीन पे भी सहमत नहीं होगा, क्योंकि टू प्लस टू आपने लर्न करा दिया। लेकिन ड्राइविंग के रूल्स, सेफ्टी के रूल्स आप लर्न नहीं कराते, आप टीच करते हैं। There is a basic difference between teaching and learning, और वो हम सोसाइटी में देख पा रहे हैं। सोसाइटी इंजीनियर्स मांगती है आपसे एक स्कूल के रूप में, आपसे डॉक्टर्स मांगती है, अच्छे अच्छे प्रोफेशनल्स मांगती है, लेकिन वही सोसाइटी, दैट्स व्हाई I said, मैं स्वार्थ के तहत आया हूं आपके पास में, ये मेरा स्वार्थ है। जिस सोसाइटी को मैं रिप्रेजेंट कर रहा हूं, मैं एक बहुत छोटे से हिस्से को उसका रिप्रेजेंट कर रहा हूं, लेकिन एक एजुकेटर से, एक प्रिंसिपल से, एक टीचर से, एक मैनेजमेंट ऑफ एजुकेशन से, एक एजुकेशन मिनिस्टर से अगर मैं इस तरफ आके खड़ा हो जाऊं, ये सोसाइटी वो कंटेंट मांग रही है आज कि साहब हमने ढाई साल का अपना बच्चा आपको दिया, आपको उसको फिजिक्स पढ़ाना है फिजिक्स पढ़ाइए, केमिस्ट्री पढ़ाना है केमिस्ट्री पढ़ाइए, लेकिन जब वापस दें तो एक अच्छा स्किल्ड आदमी भी हो, लेकिन एक आदमी भी अच्छा हो।
उसमें अभी हम फेल हैं। क्या कर रहे हैं हम लोग? गीता रटा रहे हैं। अंडरलाइन कर लीजिएगा, गीता पढ़ा नहीं रहे, रटा रहे हैं। हम वैल्यू एजुकेशन पढ़ा रहे हैं, वैल्यू ऑफ एजुकेशन नहीं पढ़ा रहे हैं। वैल्यू एजुकेशन के नाम पर कुछ घटनाएँ मेरे साथ घटी हैं, अपने घटना, मैं एक क्लासरूम में गया, वहाँ मैं संयोग था, गांधी जी ने सफाई के बारे में क्या कहा है ये पढ़ाया जा रहा था। Obviously it was a government school, और उस कमरे में जाले लगे हुए थे। जिन बच्चों पे ब-, जिन डेस्क पर बच्चे नहीं बैठे हुए थे उन डेस्क को सुबह किसी ने साफ नहीं किया था, और कमरे की बाकी हालत क्या होगी आप अंदाजा लगा सकते हैं। और हम गांधी जी के तीन चैप्टर पढ़ा के, गांधी जी के तीन सिद्धांत पढ़ा के कि गांधी जी के सफाई के बारे में क्या सिद्धांत थे, उस बच्चे को पासिंग मार्क्स देंगे जब वो कॉपी में लिख देगा। और हम अपनी तीसरी कर लेंगे कि हमने तो सिखा दिया था सफाई, अब हम नहीं आई तो हम क्या करें। हम फॉर्मेलिटी कर रहे हैं पढ़ाने के नाम पे, वहाँ पे खड़े होके। और ऐसा बहुत सारी चीजों में हो रहा है, कुछ जाने हो रहा है, कुछ अनजाने हो रहा है। हिमांशु जिस दिन मेरे पास आए थे, मैंने इनको अचानक दो तीन उदाहरण दिए थे। कितना कंट्राडिक्शन है हमारे पढ़ाने में कि हम लोग एक, आप सब लोग पढ़ाते हैं, अगर स्कूल में नहीं पढ़ाते हैं तो बच्चे की ज़िंदगी में कहीं ना कहीं और से आती है, 360 डिग्री देख सकते हैं। सिंड्रेला की कहानी हम सब लोग पढ़ाते हैं, या सिंड्रेला जैसी कोई और कहानी हम सब लोग पढ़ाते हैं। एक लड़की थी, बहुत खूबसूरत थी, उसका अफेयर था राजकुमार से, या वो राजकुमार को चाहती थी, फिर वो सुंदर नहीं रही किसी कारणवश, उसको कोई श्राप मिल गया, जो भी घटना घटी, दुर्घटना घटी, फिर उसके खराब दिन शुरू हो गए, फिर कुछ अच्छी घटना घटी, वापस उसको सुंदरता मिल गई और वापस उसको राजकुमार मिल गया। यहाँ कहानी खत्म हो जाती है। हमने अच्छा सोचा होगा कुछ, एक अच्छा वर्ड्स का, अच्छा ग्रामर का, अच्छा क्राफ्ट ऑफ सम, अच्छे राइटअप का क्राफ्ट क्या होता है, एक visualisation of in the, in that appropriate age learning पे क्या होता है, उन सब के बारे में सोच के कहानी इंट्रोड्यूस की। लेकिन उस कहानी का अंतर क्या पड़ा, उस कहानी का इंपैक्ट क्या पड़ा बच्चे पे? उस कहानी का बच्चे पे इंपैक्ट पड़ता है कि इस दुनिया में जीने के लिए सबसे जरूर, सबसे पहली ज़रूरत है सुंदर दिखना। और सुंदर दिखने के लिए भले ही फेयर एंड लवली लगानी पड़े या किसी के ऊपर तेजाब फेंकना पड़े। आप सोच के देखिए कि आप ही के स्कूल में पढ़ने वाली एक सामान्य सी लड़की जो मे बी कहीं ऐसे इलाके से या ऐसी परिवार से आती होगी जहाँ नाक नक्श उतने सुंदर नहीं है जिनको हम अभी सुंदरता की परिभाषा में बैठ के उस कहानी में गढ़ते हैं, उस पर क्या बीतती होगी।
उन पर क्या बीतती होगी जिन, और माने यहीं से एक बड़ा सोशल डिवाइड शुरू होता चला जाता है। हमने जानबूझ के नहीं किया ये, अनजाने में हो रहा है हमसे। पर इस जैसे कितनी घटनाएँ हम नहीं कर रहे हैं। और हम एक हिंदी में विलोम शब्द पढ़ाते हैं। हम विलोम शब्द पढ़ाने में क्या बोलते हैं? स्त्री का उल्टा, पुरुष का विलोम, आकाश का विलोम, धरती, धरती का उल्टा आकाश, दिन का उल्टा रात, रात का उल्टा दिन। मैं इस फोरम से सारे एजुकेटर्स बैठे हुए हैं, पूछना चाहता हूं कि ये तीनों उदाहरण जो मैंने लिए, धरती का उल्टा आकाश, दिन का उल्टा रात, स्त्री का उल्टा पुरुष, ये एक दूसरे के उल्टे हैं या प्रकृति में एक दूसरे के कॉम्प्लीमेंट्री हैं, एक दूसरे को पूर्ण करते हैं, पूरकता में हैं? अगर नेचर के फाइबर में खड़े होकर देखेंगे तो, फैब्रिक में खड़े होकर देखेंगे तो ये एक दूसरे का ताना बाना है, एक दूसरे को पूरा करते हैं। लेकिन क्योंकि हमको बच्चे को ग्रामर पढ़ानी थी, क्योंकि हमारे पास में शायद विलोम शब्द पढ़ाने के लिए उससे बेटर एग्जाम्पल नहीं था, तो हमने अपने, माफ कीजिएगा मुझे ये कहने के लिए, मूर्खताओं के चलते कुछ उदाहरण बच्चों के सामने रख दिए और वो जिंदगी भर उसके माइंड में लॉक हो गए। नौकर का उल्टा मालिक, मालिक का उल्टा नौकर। अब जिंदगी भर मालिक और नौकर उल्टे बने रहेंगे। आप ब्यूटी देखिए कि मालिक और नौकर तो एक दूसरे के कॉम्प्लीमेंट्री हैं उस सिस्टम में। पर क्या आपके स्कूल में, मेरे स्कूल्स में, मैं एजुकेशन मिनिस्टर हूं, आज मैं खुद जिम्मेदारी के साथ ये बात करना चाहता हूं आपके साथ। That's why I said कि I am here, I am not here just for this lecture. मेरे अंदर कुछ दुख है बहुत सारी चीज़ों को लेके, कुछ पीड़ा है, दुख का मतलब पीड़ा है। उस पीड़ा का समाधान शायद हम और आप दोनों मिलकर निकाल सकते हैं, इसलिए मैं आपके पास आया हूं। मैं सिर्फ यहाँ हिमांशु भाई या ढींगरा साहब के कहने पे एक आधा घंटे आपसे बात करके लेक्चर देके जाने के लिए नहीं आया हूं। मैं शायद एक नई शुरुआत करने के लिए आया हूं इस देश के पैन इंडिया फैले हुए एजुकेटर्स के साथ में। क्या हमारे स्कूल्स में कहीं कॉम्प्लीमेंट्री को समझने का कोई चैप्टर है ताकि बच्चा ये जान सके कि ये तो सब एक दूसरे का कॉम्प्लीमेंट्री है? How beautiful. अगर मेरे मन में ये भावना आ जाए कि मैं जिस कंपनी में काम करता हूं, मैं नौकरी करता हूं, तो मेरा मालिक मेरे कॉम्प्लीमेंट्री है, और मालिक के मन में, और मैं किसी कंपनी का मालिक हूं, तो मेरे मन में ये भाव आ जाए कि ये जो नौकर है, नौकर मीन्स सामान्य शब्द में यूज कर रहा हूं, एम्प्लॉय है, ये मेरा कॉम्प्लीमेंट, ये मुझे कॉम्प्लीमेंट करता है, इसके बिना मेरे कंपनी का अस्तित्व नहीं है, मेरे बिना मालिक का अस्तित्व नहीं है। मेरे अंदर एक नई तरह का कॉन्फिडेंस आएगा, एक अलग तरह की एरोगेंस खत्म हो जाएगी, इंटरपर्सनल बिहेवियर चेंज हो जाएंगे, स्त्री और पुरुष के बिहेवियर चेंज हो जाएंगे, जिंदगी भर उल्टा लगा रहता है।